हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ rajma curry की Recipe. बिल्कुल ढाबे जैसा rajma curry हम घर पर ही बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। rajma curry बनाने के लिए मैंने एक कप rajma को रात को ही भिगा कर रख लिया था। rajma को आप छः से सात घंटे या ओवरनाइट भिगाएं तो अच्छी तरह से भीग जाता है। अब मैं इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ और इसमें ऐड कर रही हूँ दो कप के करीब पानी। पानी हमें इतना ऐड करना है कि rajma जो है पानी में अच्छी तरह से भीग जाए। आधी छोटी चम्मच नमक और कुछ खड़े मसाले, एक चक्री फूल, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और तीन लौंग लिए हैं मैंने, और साथ में ही एक तेजपत्ता। और मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज का आलू लिया है। rajma में आलू ऐड करना पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन मैं ऐड कर रही हूँ। एक बार मैंने इस तरह से आलू ऐड करके rajma curry खाया था, मुझे बहुत पसंद आई थी, तो ये Recipe मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। कुकर का ढक्कन लगाकर और हम इसे चार से पाँच सीटी दिलाएंगे। जब तक सीटी ले रहा है कुकर तब तक हम टमाटर की प्यूरी बनाएंगे। मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज के टमाटर, तीन हरी मिर्च ली है और दो मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट लिया है। अब हम टमाटर को जार में ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने टमाटर को पीस लिया है और इसे मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। और कुकर ने चार सीटी लेने के बाद से मैंने इसका प्रेशर रिलीज किया है और बिल्कुल अच्छी तरह से rajma जो है पक चुका है। आप देख सकते हैं, मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरह से rajma जो है पक चुका है। तो अब जो हमने इसमें खड़े मसाले ऐड किए हैं उसे हम निकाल लेंगे, क्योंकि मसाले का जो फ्लेवर है rajma में अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो गया है। तो मैंने यहाँ पे बड़ी इलायची, दालचीनी, तेजपत्ता सभी मसालों को निकाल लिया है। और जो आलू हमने ऐड किया है ये भी बॉईल हो गया है। तो इस तरह से हम इसे स्पून वगैरह की सहायता से बड़े-बड़े टुकड़े में तोड़ लेंगे। तो देखिए, आलू को मैंने इस तरह से तोड़ लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है और मैं इसमें ले रही हूँ तीन बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल के गर्म होते ही ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, दो से तीन पीस हींग। हींग rajma में आप जरूर ऐड करें। अच्छे से चलाते हुए इसे चटकने देंगे। और यहाँ पे जो हमने प्याज काट के रखे हैं उसे ऐड करेंगे और प्याज को कंटिन्यू चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भून लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और कंटिन्यू चलाते हुए हम प्याज को भून लेंगे। तो प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट होने लगा है। एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आप यहाँ पे अदरक लहसुन काट कर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से चलाते हुए हम इसे पका लेंगे। तो प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें टमाटर की जो प्यूरी है ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़े चम्मच rajma masala.
अब हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और सभी मसाले को अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। हम इसे दो मिनट तक इस तरह से खुले में पहले पकाएंगे और फिर इसे हम कवर करके पकाएंगे। तो मैंने मसाले को दो मिनट तक पका लिया है, अब मैं इसे कवर कर रही हूँ। तो दो मिनट कवर करने के बाद से मसाले जो है ऑयल रिलीज होने लगा है। अच्छे से इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। मसाले जो हैं बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें से अच्छी तरह से ऑयल निकल रहा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किए हुए rajma और अच्छे से इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। rajma में आप आलू ऐड करके बनाएंगे तो ग्रेवी का टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी अलग आता है। अब इसमें मैं गर्म पानी ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप के करीब। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल अच्छे से मैंने चलाते हुए इसे मिक्स कर लिया है और ये थोड़ी सी पतली है, लेकिन जब हम इसे पकाएंगे तो ये गाढ़ी हो जाएगी। एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो हरी मिर्च। अच्छे से चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे और हम इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं और rajma जो है अच्छे से बॉईल हो रहा है और मसाले बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। ग्रेवी भी एकदम परफेक्ट है। मैं इसे राइस के साथ सर्व करूंगी, तो इसीलिए मैं इसमें थोड़ी सी ग्रेवी रख रही हूँ। आप अपने हिसाब से ग्रेवी जो है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे क्योंकि एकदम परफेक्ट है और हमने इसमें आलू डाला है, तो जब ये ठंडा होगा ना तो और ही गाढ़ा हो जाएगा। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो बिल्कुल ढाबे जैसी हमारी rajma curry बनके तैयार है। हम इसे सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और थोड़ा सा इसमें और ही चटपटा सा फ्लेवर लाने के लिए मैं इसमें घी का तड़का लगा रही हूँ, जो पूरी तरह से ऑप्शनल है। आप चाहें तो ऐसे भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी लिया है तड़का पैन में और घी के गर्म होते ही हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन पिंच हींग। ये मार्केट का हींग है तो बहुत ज़्यादा तेज नहीं होता है। दो सूखी हुई लाल मिर्च और गैस का फ्लेम ऑफ करके छोटी चौथाई चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और हम rajma पर इसे तड़का लगाएंगे। तो देखने में भी ये बहुत ही अच्छा दिखता है और इसका टेस्ट भी बहुत ही मज़ेदार आता है। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी Recipe आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को भी Subscribe करिए।